Om Sai Ram, her her mahadev. आज का साई संदेश। हर काली रात के बाद एक नया सवेरा होता है। ऐसी कोई रात नहीं जो बीतती नहीं, ऐसा कोई दुख नहीं जिसका कोई अंत नहीं होता। तो मेरे बच्चे, आपका समय भी ज़रूर बदलेगा। वक्त बदलने में वक्त लग सकता है, लेकिन वह बदलेगा ज़रूर। जब सूर्य उदय होता है तो वह भी धीरे धीरे उदित होता है। इसलिए कामयाबी हमें एकदम नहीं मिल सकती, वह भी धीरे धीरे प्रयास करने से अवश्य मिलेगी। जो आपका अतीत था वह बीत चुका है, उसे बदला नहीं जा सकता, लेकिन आज आपके हाथ में है, आप बहुत कुछ नया कर सकते हो। क्योंकि जो आपको मिला नहीं उसके लिए आप दुखी ना हो। जो आपके पास है उसकी अहमियत को समझें, क्योंकि जो आपको मिला नहीं तो आपके लिए वो सही नहीं है। क्योंकि भगवान आपको वही देंगे जिसके योग्य आप हैं, जो आपके लिए सही होगा। इसलिए जो आपको मिला नहीं उसके लिए दुख ना करें, लेकिन जो आपके पास है उसकी अहमियत को समझें। क्योंकि कभी-कभी इंसान बेहतर पाने की चाह में जो उसके पास होता है उसे भी खो देता है। इसलिए वक्त की अहमियत को समझो। एक दिन वो वक्त ज़रूर आएगा जब आपका हर सुख हर खुशी आपको लौटाई जाएगी। क्योंकि सुख दुख जीवन के दो रंग हैं और भगवान कभी किसी का भाग्य नहीं लिखते। इंसान अपना भाग्य खुद लिखता है। जो आपके कर्म हैं, जो आपका व्यवहार है, वही आपके भाग्य को निर्धारित करते हैं। इसलिए भगवान को दोष देना बंद करें, क्योंकि वो कभी किसी को दुख नहीं देते। वह हमें सच्चाई का रास्ता दिखाते हैं, लेकिन चलना हमें खुद पड़ता है। इसलिए उस परमात्मा को दोष देना छोड़ें, क्योंकि हम हर दोष के जिम्मेदार खुद हैं। जैसे कर्म हम करते हैं वैसा ही फल हमें मिलता है। इसलिए सबसे अहम कर्म है। ये संसार कर्म लोक है। जैसा इंसान खेत में जैसा बीज बोता है वैसा ही फल काटता है। इसीलिए कभी किसी को भी दूसरे को अपने सुख दुख का कारण ना ठहराएं, क्योंकि कोई हमारे सुख दुख का कारण नहीं बनता है। हम अपने सुख दुख का कारण स्वयं होते हैं, उसका कारण हमारे कर्म होते हैं। इसलिए अपने कर्मों पर विशेष ध्यान दें और उस परमात्मा पर विश्वास रखें, क्योंकि सच्चाई की कभी हार नहीं होती। सच्चाई भले ही देर से सामने आए, लेकिन ज़्यादा दिनों तक छुप नहीं सकती। तो मेरे बच्चे, खुद पर विश्वास रखो, आपका वक्त भी ज़रूर बदलेगा। जो आपसे छिन गया है उससे भी बेहतर आपके बाबा आपको लौटाएंगे। उसके फैसलों पर हमेशा खुश रहें। जिस दिन आप उस मालिक की रज़ा में रहना सीख जाएंगे तो आपके सारे दुख समाप्त हो जाएंगे।
क्योंकि परमात्मा हमें वही देते हैं जो हमारे लिए सही है। इसलिए उस परमात्मा पर विश्वास रखें और जो उसने दिया है उसी में सब्र करें, उसी में संतोष करें, तो आपके जीवन में कभी कोई दुख नहीं रहेगा। भाग्य से ज़्यादा और वक्त से पहले कभी किसी को कुछ भी नहीं मिलता, लेकिन कर्मों से इंसान वो भी पा लेता है जो उसके भाग्य में नहीं लिखा होता। इसलिए अपने कर्मों पर ध्यान दें तो आपका भाग्य एक दिन ज़रूर बदलेगा। सदा खुश रहें, सदा जपते रहें। Om Sai Ram, her her mahadev.